M.E.W.E. The King of Dis Tracks कुछ बड़े-बड़े रैपर्स भी M.E.W.E. को डिस करने से डड़ते हैं लाखो लोगों के लिए M.E.W.E. बीफ गेम में अब तक अंडिफीटेड है पर M.E.W.E. में ऐसा क्या खास बात है और क्योंकि हर एक स्पेशालिटी के साथ की वीडियो और इंट्रेस्टिंग बनता जाएगा So, the sixth speciality that makes M.E.W.E. the King of Dis Tracks is अब जैसे तुम लोग मेरे YouTube history का ये screenshot देख रहे हो मैं पिछले 5 सालों से M.E.W.E. का beef game को बहुत closely follow कर रहा हूँ और मैंने ये चीज़ अब्सर्फ किया कि M.E.W.E. का डिस्ट्रैक्स में जो aggression होता है वो बहुत ही genuine होता है देखो, aggression दो types के होता है एक होता है fake aggression जो बहुत ही बनावाटी लगता है और एक होता है natural aggression जो एक दमसली होता है और M.E.W.E. का अग्रेशन इतना रियल होता है क्योंकि M.E.W.E. बीफ गेम को बहुत ही सीधिसली लेता है जिस लाएक विराट कुलियो अन दे क्रिकेट फील्ड हमेशा अग्रेसिव और पंप अप रहता है M.E.W.E. एक ऐसा बंद है जो डिस्ट्रैक्स में हर एक चीज का रिप्लाई करता ही करता है फिर चाहे उसके लिए M.E.W.E. को आठ मिनिट का डिस्ट्रैक्स बनाना पड़े या फिर दस मिनिट का एन इसके साथ-साथ M.E.W.E. बहुत स्मार्टली सिनारियोस को भी ट्विस्ट करता है फर एक्जामपल ये सुनो So M.E.W.E. अपने डिस्ट्रैक्स को क्लेवर ले लिखने के साथ-साथ एक-एक बार का काउंटर करके ही चोड़ता है M.E.W.E. को भले एक पूरा पिक्चर ही उना बनाना पड़े पर M.E.W.E. चोटे-चोटे चीज़ का रिप्लाई करके ही चोड़ेगा एन ये चीज़ M.E.W.E. के उपोनेंस के लिए बहुत ही फ्रस्ट्रेटिंग बन जाता है इचाबे मुझको करते कुद का सोचे इनका ताइम है देखो, वस्टालिटी इन डिस्ट्रैक्स का मतलब ये होता है कि M.E.W.E. अपने उपोनेंस के हिसाब से अपने डिस्ट्रैक्स का जोन चेंज करता है एक्जामपल, रफ्तार वसिस M.E.W.E. एक परसनल डिस्ट्रैक्स था तो M.E.W.E. ने पूरे उस डिस्ट्रैक्स में कोई भी गालिया का यूज नहीं किया था और M.E.W.E. ने विदाउट क्रोसिंग दा लाइन उस बीफ में इना मास ओर्डिन्स फ्रेंडली वे कंपीट किया था फिर 2020 में जब डिवाइन वसिस M.E.W.E. का डिस्ट्रैक्स बैटल जो एक मिसंडरस्टैंडन के बिसिस पर शुरू हुआ था उस बीफ में M.E.W.E. ने अपने उपर लगे सारे ऐलिगेशन का रिपलाई किया विद यूजिंग बैर मिनिमम का स्वर्ड और फिर 2022 में जब क्रिष्णा वसिस M.E.W.E. का डिस्ट्ल हुआ था इस ट्रैक्स इस बीफ में शीन के बइटाऊ में इनकी नीन दे खाली करे ले गैस के लोगे पैस दे लोडे मिशूर है M.E.W.E. का एनोजी लेवल नॉर्मल गानों में भी हमेशा हाई रहता है पर डिस्ट्रैक्स के वक्त M.E.W.E. का जो एक्जूबरेंस और इंटेंसिटी होता है वो पूरे डियेच सीन में M.E.W.E. से बिटर किसी के पास भी नहीं है M.E.W.E. का जो डिस्ट्रैक के एरल साइन है जो आठ मिनिट बारा सेकंड्स का है उसको M.E.W.E. ने पूरा वन टेक में ही शूट किया है इमाजिन एक बंदा पूरे आठ मिनिट तक नॉन स्टॉप अन्रियल एनजी के साथ स्पिट कर रहा है अन्रियल एनजी होने के साथ-साथ M.E.W.E. के बस और टॉप तूप तूप से पहले अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करो और ऐसे ही युनिक टॉपिक्स पे क्वालिटी वीडियो दिखने के लिए मेले चैनल स्पीच्टर को सब्सक्राइब करो सो दे सेकंड स्पिशालिटी जो M.E.W.E. से बेटर पूरे सीन में कोई भी नहीं कर सकता है एन बाइफार M.E.W.E. has the best mimicry skills in DHH Bantai अपने सारे opponents like Raftar, Stan, Divine और Prishna को flawless तरीके से M.E.W.E. किया हुआ याकीन नी होता यह देखो किरा कंहुकर माइक पे का रहा है साला मर इक गला ये गोट गला जो चला तो सनखाय मत गला ये गोट गला जो चला तो सनखाय मत गबूट गला तु F Hard महीं बनेगा Pbug मिलेगा Short रगडलेगा अन ड़ेगा Spot मंने हा हो और करी मेंने拉 करी मेने वोन शॉट दे रहा भाई तेर को भी जैसे है मिमिक्री डिस्ट्राक्स को एंटिटेनिंग तो बनाते ही है बट उसके साथ साथ वो लिस्नर्स में अलग एड्रिल इन रश्ट भी जेनरेट करते है और बंटाई में जो मिमिक्री स्किल्स है उसके लिए ही डस नाव तो एनीफिंग एक्स्ट्राक्स क्योंकि यह अबिलिटी ही में इन बिल्ट है पर मिमिक्री स्किल्स से भी जादा एक और खतरनाक स्पेशालिटी है विच इस अलसो दर नंबर वन स्पेशालिटी ताट मेक्स अमीवी दे किंग फिस्ट्राक्स पर बंटाय का केस थोड़ा अलग है क्योंकि एमिवी एक अपर मींस्ट्रीम आटिस्ट है जब एक इतना बड़ा आटिस्ट अपने डिस्ट्राक्स में बिलो दे बेल जाता है तो कभी-कभी उस आटिस्ट को कुछ बैक्लाश भी फेस करने पड़ सकते है इस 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 बिगईस्ट रिजन वाइ रापर्स लाइक रफ्तार और डिवाइन अपने इस्ट्राक्स में खुद को खुल के एक्स्प्रेस नहीं करते अब तुम मझे दो चीज़े कमेंट करके बताओ अब तुम्हारे अकॉटिंग के अब तक अंडिफ गेम में अब तक अंडिफीटेट है यस और नो अब अगर वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सुब्स्क्राइब करो